एक कहावत है, देर से आए दुरुस्त आए। देर से आया है vikas divyakirti और avadh ojha का रिएक्शन, दुरुस्त आया है कि नहीं वो आप बताएंगे। जी हाँ, 27 तारीख को हुए हादसे में जिसमें 3 छात्रों की मौत हो गई थी, उसमें अब छात्रों के हीरोज का रिएक्शन आ गया है। उन हीरोज का जिनका इंतजार छात्र सड़क पर बैठकर कर रहे थे कि वो सामने आएंगे और जो हादसा हुआ जिसने 3 होनहार छात्रों की जान ले ली, उस हादसे पर दो शब्द कहेंगे। 4 दिन बाद हीरोज vikas divyakirti और avadh ojha सामने आए। सोशल मीडिया पर खूब वायरल हैं, इनकी रील, इनका ज्ञान खूब चलता है, खूब बिकता है सोशल मीडिया पर। और अब vikas divyakirti और avadh ojha ने इस हादसे पर अपना मौन तोड़ा है। छात्र सड़क पर बैठे हुए हैं, आंदोलित हैं, आक्रोशित हैं। ओझा है बोझा और विकास ने सिर्फ किया है अपना विकास, इस तरह का कविता का पाठ कर रहे हैं। और अब vikas divyakirti और avadh ojha बोले हैं, अपना मौन इन दोनों ने ही तोड़ा है। बात हम करेंगे avadh ojha की। एक प्राइवेट चैनल को इंटरव्यू दिया avadh ojha sir ने, 4 दिन बाद सामने आए और सबसे पहले तो एक परिपक्व शख्सियत की तरह इस हादसे पर उन छात्रों, जिन छात्रों की जान गई, उनकी मृत्यु पर, उनके निधन पर अपनी शोक संवेदनाएं व्यक्त कर दी। लेकिन फौरन ही आक्रामक मुद्रा में आ गए और कहा कि इस हादसे के लिए सब ऐसे मेरे पीछे पड़ गए हैं जैसे कि वो हादसा मेरे बेसमेंट में हुआ हो। छात्रों के प्रदर्शन करने के तरीके पर भी सवाल खड़े कर दिए। अपनी आगे की रणनीति को लेकर भी एक पूरा लेखा जोखा सामने रख दिया। पहले क्या कहा वो मैं आपको विस्तार से बताती हूँ। उनसे पूछा गया कि आप 4 दिन कहाँ थे। छात्र लगातार मांग कर रहे थे, वो उम्मीद कर रहे थे कि आप जो उनके हीरो हैं वो सामने आते, उनके साथ इस प्रदर्शन में शामिल होते, या छात्रों के गुस्से पर या छात्रों की जो जान गई है उस पर दो शब्द कहते। तो उन्होंने कहा कि वो बाहर थे, किसी काम से बाहर गए हुए थे और जब तक उन्हें इस हादसे की जानकारी हुई तब तक इस हादसे की रिपोर्ट उनके बुजुर्ग माता-पिता को पहुंचा दी गई। ऐसे पहुंचाई गई कि मानो कि अवध प्रताप ओझा के बेसमेंट में ही यह हादसा हुआ हो। avadh ojha को गिरफ्तार कर लिया गया। इस तरह से रिपोर्ट उनके बुजुर्ग माता-पिता को दी गई, जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ी और ऐसी स्थिति में उन्होंने अपने बुजुर्ग माता-पिता के पास जाना, उनको समझना बेहतर समझा। तो यानी कि 4 दिन वो अपने बुजुर्ग माता-पिता के साथ थे। माँ-बाप हैं, बच्चों के ही काम आते हैं। तो ऐसे में यहाँ avadh ojha sir ने बता दिया कि वो क्यों गायब थे, यानी कि 4 दिन से सामने क्यों नहीं आए थे।
अब बात आते हैं प्रदर्शन करने पर। जब उनसे कहा गया कि आपसे ये उम्मीद की जा रही थी कि आप जो छात्र सड़क पर बैठे हुए हैं उनके बीच पहुंचते, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनकी बात को सुनते, तो उन्होंने कहा कि देखिए छात्रों का प्रदर्शन सही है, लेकिन तरीका, ये वो तरीका नहीं है जो होना चाहिए। छात्र फौरी समाधान ढूंढ रहे हैं, समाधान हमें ढूंढना है स्थायी। उन्होंने भी कहा यहाँ पर, जैसे कि विकास सर ने कहा कि ये हादसा जो हुआ है उसके पीछे आज या कल की घटना नहीं है, घटनाएं, हादसाएं, हादसे जो है वो होते रहते हैं। 2023 के हादसे का भी जिक्र कर दिया और सर हैं तो ज्ञान अच्छे से देना जानते हैं। यहाँ पर भी उन्होंने एक एग्जाम्पल का इस्तेमाल करते हुए पूरे घटनाक्रम को समझाया कि क्यों वो बेसमेंट में चल रही क्लासेस के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि एक उनके होनहार टीचर की जान भी बेसमेंट में पढ़ाने के दौरान दम घुटने की वजह से हुई थी, इसीलिए वो बेसमेंट में चल रही क्लासेस के पक्ष में नहीं रहते हैं और उनकी कोई क्लास बेसमेंट में नहीं चलाई जा रही थी, जैसा कि लोग पोर्ट्रे कर रहे हैं, जैसा कि लोग उनके पीछे पड़ गए हैं। बार-बार वो ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि इस हादसे के लिए उनको जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, जबकि वो जिम्मेदार नहीं है। उन्होंने कहा कि हम छात्रों के इस आंदोलन में उनका साथ देने के लिए तैयार हैं, हम छात्रों से बात करने को तैयार हैं, लेकिन यहाँ पर उन्हें, उन्होंने गांधी जी के आंदोलन करने के तरीके का भी जिक्र किया कि कहा कि छात्र सड़क पर बैठे हैं, गुस्से में भरे पड़े हैं, गालियां दे रहे हैं, इस तरह के वीडियोस मुझे फॉरवर्ड किए जा रहे हैं, तो ऐसे में उन छात्रों के बीच जाकर मैं क्या कहूं। एक साथी टीचर के वहां मौके पर पहुंचने का भी जिक्र किया, कहा कि वो भी गई थी, देखिए उनके साथ किस तरह की बदसलूकी हुई। तो मैंने एक 4 सूत्री कार्यक्रम तैयार किया हुआ है जिसे मैं केंद्र के नेता और दिल्ली के नेताओं के साथ शेयर करूंगा। उन्होंने कहा कि मेरा 4 सूत्री कार्यक्रम है। पहला ये कि नियम होना चाहिए, एक सख्त नियम कि लिमिटेड सीट्स हो, ये नहीं कि 400, 500, 600 बच्चे एक ही क्लास में पढ़ रहे हो। लिमिटेड सीट्स की बात उन्होंने कही, सेफ्टी कंप्लायंस की बात कही और उन्होंने कहा कि सख्त से सख्त दंड का प्रावधान होना चाहिए, क्योंकि जो अभी हो रहा है वो फौरी कार्रवाई हो रही है, वो स्थायी समाधान नहीं है। इससे पहले भी सीलिंग होती रही है, ताले लगते रहे हैं, कार्रवाई होती रही है, लेकिन इस कार्रवाई से वो संतुष्ट दिखाई नहीं दिए जो कार्रवाई वहां पर हो रही है कि अभी बेसमेंट में ताला लगा दिया गया आकर। उन्होंने कहा कि छोटे-मोटे इंस्टीट्यूट्स पर कार्रवाई हो रही है, बड़े-बड़े, बड़े-बड़े ऐसे नाम है जिन पर कार्रवाई नहीं हुई, जबकि सभी लोग बेसमेंट में अपनी क्लासेस चलाते रहे हैं। यहाँ पर जिक्र करना जरूरी होगा vikas divyakirti सर का भी। उन्होंने भी अपनी सफाई में ये कहा कि देखिए बेसमेंट में तो शॉपिंग मॉल्स भी चलते हैं, बड़ी-बड़े दुकानें भी चलती हैं, हमसे चूक हुई कि हमने वहाँ जिस मॉल के बेसमेंट में दृष्टि द विजन की क्लासेस चल रही थी उनके वादे पर यकीन कर लिया कि वो कागजी कार्रवाई पूरी कर रहे हैं। उन्होंने इस बात को कहा कि हमारी चूक हुई। लेकिन avadh ojha sir की बात करते हैं, उन्होंने कहा कि मैं बेसमेंट में चलाई जा रही क्लास के सख्त खिलाफ हूं और मेरी कोई क्लास बेसमेंट में चलाई नहीं जाती है।
इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से छात्रों की इससे पहले भी जान गई है, उन्होंने कहा कि आ, वीडियो गेम पार्लर में राजकोट में जो हादसा हुआ उसका जिक्र किया। 2023 में जिस तरह से कोचिंग सेंटर में आग लग गई थी, छात्र वहां से कूद रहे थे, उस घटना का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि हुआ क्या उसके बाद, होता कुछ नहीं है। हर बार जैसे ही कोई हादसा होता है फौरी कार्रवाई हो जाती है और उसके बाद ढाक के तीन पात हो जाते हैं। इसीलिए उन्होंने कहा कि इस तरह धरना प्रदर्शन करना सही है, छात्र जो आक्रोशित हो रहे हैं वो सही है, लेकिन ये फौरी समाधान की तरफ हम नहीं बढ़ रहे हैं, हमें हम माफ कीजिएगा, स्थायी समाधान की तरफ नहीं बढ़ रहे हैं, हम बढ़ रहे हैं फौरी समाधान की तरफ, उसी में संतुष्ट हो रहे हैं जो कि बिल्कुल सही नहीं है। ये उन्होंने समाधान बता दिया है, लेकिन सवाल यहाँ पर यह उठता है कि अवध प्रताप ओझा सर जो यूपी के गोंडा के रहने वाले हैं, छात्रों के बीच काफी पॉपुलर भी हैं, चार दिन लग गए उन्हें इस बात का निर्णय लेने में कि जब वो सामने आएंगे तो उनकी चार सूत्रीय मांगे क्या होंगी जिसको लेकर वो स्थायी समाधान की तरफ छात्रों की बेहतरी की दिशा में कदम उठाने की बात करेंगे। अब Avadh Ojha sir, Vikas Divyakirti sir का रिएक्शन आ गया है। किस तरह से vikas divyakirti सर ने कहा है कि मैं एक्सप्लेन्ड डिटेल्ड डिस्कशन इस पर करूंगा एक आर्टिकल के जरिए, एक वीडियो के जरिए। avadh ojha sir कर, कह रहे हैं कि मैंने चार सूत्रीय एक फॉर्मेट तैयार किया है इस तरह की घटनाओं की रोकथाम के लिए। अब जो उनका रिएक्शन आया है उस पर आपका क्या रिएक्शन है ज़रूर शेयर कीजिएगा। लेकिन यहाँ पर वापस मैं छात्रों के गुस्से का जिक्र करना चाहूँगी, क्योंकि छात्र जो जमा पूंजी अपने माता-पिता की लगा रहे हैं और इस तरह की व्यवस्थाओं का सामना करते हुए सपने पाल रहे हैं कि वो एक दिन बड़ा अधिकारी बनेंगे। सोचना होगा सभी को यहाँ पर, क्योंकि ओझा सर तो कह रहे हैं कि छात्रों की भी जिम्मेदारी है कि जब वो क्लासरूम का चयन करते हैं तो देखें कि किस तरह के क्लासरूम, किस तरह का वातावरण उन्हें दिया जा रहा है, किस तरह के सेफ्टी के नियमों का पालन किया जा रहा है। यानी कि बॉल जो घूम फिर के आ गई है छात्रों के पाले में ही आ गई है। अगर आप छात्र हैं, आप भी यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, तो ज़रूर अपना रिएक्शन दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, क्योंकि avadh ojha sir कहते हैं कि वो एवरेज विद्यार्थी थे, अधिकारी बनना चाहते थे, अधिकारी बन नहीं पाए, लेकिन एक कामयाब टीचर तो बन गए हैं। सोशल मीडिया पर जो उनका पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो बताता है। अपनी राय ज़रूर दीजिएगा।